हे गाइज, उत्तर प्रदेश में Super TET का बिगुल बजने वाला है और उसी को देखते हुए अग्रवाल पब्लिकेशन ने एग्जाम कार्ड के रूप में बहुत ही बेहतरीन बुक अवेलेबल कराई है मार्केट में। ये पूरी तरीके से मित्रों संपूर्ण पाठ्यक्रम के अनुसार इसको डिजाइन किया गया है, स्टडी गाइड बुक है। इसमें चौदह जो आपके सब्जेक्ट है सभी को एक साथ समावेश के रूप में इसमें संकलित किया गया है। इसमें आपके भाषा हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी, विज्ञान, गणित, पर्यावरण, सामाजिक अध्ययन, शिक्षण कौशल, बाल मनोविज्ञान, समान ज्ञान, तार्किक ज्ञान, सूचना तकनीकी, जीवन कौशल प्रबंधन एवं अभिवृत्ति से सभी को एक साथ इसमें समाहित किया गया है। इकतीस सौ महत्वपूर्ण अध्यायवार क्वेश्चंस है। साथ में इसमें 2019 के सॉल्व पेपर का समावेश भी किया गया है। साथ में इस बुक की खासियत मित्रों ये है कि इसमें आपके हल प्रश्न पत्र का विश्लेषण साथ चार्ट भी दिया गया। इसमें किस अध्याय से आपके कितने क्वेश्चन पूछे गए थे 2019 Super TET में और 2018 Super TET में, यहाँ पर इसका चार्ट दिया गया। इसमें आप लोग देखकर अपनी तैयारी को सबसे अलग रख सकते हैं। इसलिए मेरा मानना मित्रों यही है कि हज़ारों बुक में से सबसे बेहतरीन बुक है आपका एग्जाम कार्ड। तो तुरंत आप लोग इस बुक को परचेज कीजिए और अपनी तैयारी सबसे अलग रखिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप लोग ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। तो इस बुक की मित्रों खासियत ये होने वाली है कि इस बुक को पढ़ने के बाद आप लोग जो सपना है अध्यापक बनने का, वो सपना साकार हो जाएगा। तो तुरंत जाइए, इस बुक को आप लोग खरीदारी कीजिए। हे गाइज नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल examaddaforstudy पर। बाईस हज़ार सीटों को जोड़ने के लिए छात्रों को जल्द मिलने जा रही है बड़ी खुशखबरी। लेखपाल भर्ती में बड़ा परिवर्तन हुआ है। नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की बड़ी खबर है। जूनियर शिक्षक भर्ती का परिणाम आने के बाद विवाद खड़ा हो गया है। क्या विवाद खड़ा हुआ इसके बारे में महत्वपूर्ण अपडेट है। उससे पहले अभी तक आप लोगों ने अपना चैनल examaddaforstudy सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, आइकन में प्रेस कर लीजिए। इस चैनल के माध्यम से आप सभी को शिक्षक भर्ती जुड़ी लेटेस्ट अपडेट प्रोवाइड कराई जाती है। तो उसी कड़ी में मित्रों आप सभी मित्रों के लिए कुछ बिग अपडेट है जो आपके सीधे जीवन से जुड़ी हुई है। तो आइए स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए और फटाफट इस वीडियो को आप लोग धुआंधार शेयर कर दिए जितने भी आप लोगों के एजुकेशन ग्रुप हैं। आज के समाचार की शुरुआत करते हैं लेखपाल भर्ती से। राजस्व लेखपाल भर्ती में ट्रिपल सी होना आपका होगा अनिवार्य। राजस्व परिषद ने नियमावली में संशोधन का प्रस्ताव भेजा। राजस्व लेखपाल में कंप्यूटर ज्ञान ट्रिपल सी की अर्हता अनिवार्य करने की तैयारी। राजस्व परिषद ने इसके लिए नियमावली में बदलाव का प्रस्ताव शासन को भेज दिया है। शासन स्तर पर कैबिनेट से मंजूरी लेने की कार्रवाई तेजी से चल रही है। राजस्व लेखपाल के करीब आठ हज़ार रिक्त पदों पर भर्ती अरसे से लंबित है। राजस्व परिषद ने अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को भर्ती से संबंधित शैक्षिक अर्हता के साथ कंप्यूटर में सर्टिफिकेट कोर्स ट्रिपल सी भी अनिवार्य करने का प्रस्ताव दिया है। लेकिन लेखपाल भर्ती नियमावली में ट्रिपल सी शामिल नहीं है। आयोग ने बिना नियमावली में शामिल हुए ट्रिपल सी को अर्हता में शामिल करने से इनकार कर दिया। इसके बाद परिषद ने आनन फानन में नियमावली में संशोधन का प्रस्ताव तैयार कर शासन को कैबिनेट की मंजूरी के लिए भेज दिया है। शासन के एक अधिकारी ने बताया कि लेखपाल भर्ती नियमावली में ट्रिपल सी करने के प्रस्ताव पर जल्द से जल्द कैबिनेट की सहमति लेने की कार्रवाई चल रही है। सहमति मिलते ही आयोग को जानकारी दे दी जाएगी। प्रारंभिक अर्हता परीक्षा में शामिल अभ्यर्थियों को अभ्यर्थियों के लिए लेखपाल भर्ती के लिए दूसरी मुख्य परीक्षा आयोजित की जा सकती है। पीईटी के अंतर्गत पहली भर्ती एएनएम की घोषित की जा चुकी की जा चुकी है। तो मित्रों, सबसे बड़ा परिवर्तन हो चुका है आपके राजस्व लेखपाल भर्ती में। अब ट्रिपल सी होगा आपका अनिवार्य। तो जो हमारे भाई बहन अभी तक ट्रिपल सी नहीं किए हुए हैं तो फटाफट आप लोग आवेदन कर दीजिए। टीजीटी बायो 2016 के 304 पदों का परिणाम घोषित। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने मंगलवार रात प्रशिक्षित स्नातक जीव विज्ञान 2016 का परिणाम घोषित कर दिया। 304 पदों के लिए सड़सठ हज़ार से अधिक अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। हालाँकि यूपी बोर्ड के पाठ्यक्रम में यह विषय न होने के कारण जुलाई 2018 में चयन बोर्ड में इस विषय की भर्ती निरस्त कर दी गई थी। इसके खिलाफ अभ्यर्थियों ने हाईकोर्ट में याचिका की। हाईकोर्ट ने 13 जनवरी 2020 को आदेश के बाद चयन बोर्ड ने 2016 में विज्ञापित टीजीटी जीव विज्ञान को मान करते हुए परीक्षा कराने का निर्णय लिया है। परीक्षा इकतीस जुलाई दो हज़ार इकतीस जुलाई 2021 को हुई थी। तो मित्रों, टीजीटी बायो का रिजल्ट घोषित कर दिया गया है 304 पदों के लिए। अब इसका इंटरव्यू भी होने जा रहा है। तो आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएँ आपके अपने चैनल examaddaforstudy की तरफ से। रोजगार की मांग को लेकर युवाओं ने दिखाई एकजुटता। तो बालसंग बालसन चौराहे पर लगातार चार घंटे तक किया धरना प्रदर्शन। जिला प्रशासन के माध्यम से मुख्यमंत्री को भेजा ज्ञापन, भर्ती शुरू कराने की मांग। तो मित्रों, इसके एक दिन पहले ही नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए हमारे जो भाई बहन हैं डीएलएड बीएड।
शिक्षा मित्र वाले भाई बहन, उन्होंने पीएनपी पर ज़बरदस्त तरीके से अपना विरोध प्रदर्शन जाहिर किया और सरकार को एक ज्ञापन दिया, नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती जल्द से जल्द जारी की जाए, नहीं तो उसके बाद 28 नवंबर के बाद 28 नवंबर को आप सभी का यूपी टेट का एग्ज़ाम संपन्न हो जाएगा। उसके बाद जो अगली कार्रवाई होगी वो लखनऊ की तरफ होगी। जो हमारे भाई बहन हैं डीएलएड, बीएड और शिक्षा मित्र वाले हैं, अब वो 28 नवंबर को यूपी टेट के एग्ज़ाम के बाद अगला धरना प्रदर्शन आयोजित करने जा रहे हैं आपके लखनऊ में। और जो लखनऊ में धरना प्रदर्शन होने जा रहा है वो अब तक के इतिहास में उत्तर प्रदेश के इतिहास सबसे बड़ा धरना प्रदर्शन होने जा रहा है। उसमें लगभग आपके लाखों अभ्यर्थी शामिल होने जा रहे हैं। जो एकजुटता अभी आप लोगों को मित्रों कल नहीं परसों आपको देखने को मिला, जिस तरीके से पीएनपी पर ज़बरदस्त तरीके से हज़ारों छात्र उपस्थित हुए। उसके बाद इन्होंने जिलाधिकारी के माध्यम से सरकार को पत्र दिया कि जल्द से जल्द प्राथमिक शिक्षक भर्ती का सत्तानवे हज़ार पदों पर विज्ञापन जारी किया जाए। और जो हमारे भाई बहन हैं लगातार बालसन चौराहे पर भी धरना प्रदर्शन दे रहे हैं, तो इनको भी ढेर सारी शुभकामनाएं आपके अपने चैनल examaddaforstudy की तरफ से, जो हमारे बेरोजगार भाइयों बहनों का आवाज़ इन्होंने बुलंद किया है। अध्यक्ष अनिल सिंह, बी एल यादव, रवि प्रकाश, ये सब जो हमारे भाई हैं, इन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से सरकार के समक्ष अपनी बातें रखी हैं कि सरकार के पास जब इतना पद रिक्त है तो क्यों पदों का नोटिफिकेशन जारी नहीं कर रही है। जब सरकार खुद कह रही कि जो आपका सत्ताईस हज़ार पदों पर टीजीटी पीजीटी का भर्ती का विज्ञापन तैयार है तो विज्ञापन क्यों नहीं जारी कर रही है। नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती में लाखों पद खाली हैं तो प्राइमरी की शिक्षक भर्ती सरकार क्यों नहीं जारी कर रही है। कोई भी फ्रेश भर्ती इस सरकार के कार्यकाल में नहीं आई है प्राइमरी में। तो बस इस सरकार का एक ही काम है, जुमलेबाजी का ज़बरदस्त तरीके से प्रदर्शन करते हैं। छब्बीस हज़ार खाली सीटों पर शिक्षकों की भर्ती की जाए। इटावा बाईस हज़ार लीगल टीम के पदाधिकारियों ने मुख्यमंत्री को संबोधित ज्ञापन सोमवार को अतिरिक्त मजिस्ट्रेट मलखान सिंह को सौंप कर छब्बीस हज़ार रिक्त सीटों पर भर्ती किए जाने की मांग की है। टीम के अध्यक्ष विकास गुप्ता ने बताया कि सुप्रीम कोर्ट ने एक लाख तैंतीस हज़ार, एक लाख सैंतीस हज़ार है, एक लाख सैंतीस हज़ार शिक्षकों की भर्ती दो पार्ट में भरने का आदेश दिया था। अभी भी लगभग छब्बीस हज़ार से अधिक सीटें रिक्त पड़ी हुई हैं। अभी तक केवल उनहत्तर हज़ार पदों पर ही भर्ती की गई है। उन्होंने कहा कि भर्ती होने से आरक्षण मुद्दे पर जो अभ्यर्थी पीड़ित हैं उनको न्याय मिल जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के आ, सभी आदेशों का पालन होना चाहिए। पिछड़ा वर्ग आयोग की रिपोर्ट का भी पालन होना चाहिए। सरकार सभी वर्गों का कल्याण कर देगी। उत्तर प्रदेश के उन सभी युवाओं को एक संदेश जाएगा कि यदि आप योग्य हैं तो योगी सरकार आपको रोजगार अवश्य देगी। इस मामले पर उन्होंने जल्द से जल्द सरकार को फैसला लिए जाने की मांग की है। इस अवसर पर आशुतोष दुबे, संजय दुबे, अभय दीक्षित, भारती दीक्षित, रसीम पोरवाल मौजूद रहे। तो मित्रों, सब मिलाकर यही है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में जो पद रिक्त हैं अभी भी अड़सठ हज़ार पाँच सौ में से, उसको जुड़वाने के लिए जो हमारे भाई बहन लगातार सरकार के ऊपर दबाव बनाए। अब तो ये हाल है कि आपके सभी पचहत्तर ज़िले जो हैं वहाँ पर ज्ञापन देने की तैयारी हो रही है और ज्ञापन दिया भी जा रहा है और साथ में बीजेपी जो कार्यालय है उसके सामने धरना प्रदर्शन भी हो रहा है। अब सबसे बड़ा सवाल है कि क्या सरकार बाईस हज़ार सीटें जोड़ने जा रही है या नहीं। तो हम सभी आपसे कहना चाहते हैं मित्रों की आप सभी के बाईस हज़ार सीटें अवश्य जुड़ेंगी और सरकार इस पर निर्णय इनको लेना होगा। अगर सरकार निर्णय नहीं लेती है तो इसका क्या परिणाम होगा आप सभी जानते ही होंगे, क्योंकि ये बाईस हज़ार सीटें नहीं हैं, ये बाईस हज़ार लोगों के जीवन और परिवार से जुड़ा हुआ मैटर है। अगर बाईस हज़ार परिवार में दीपक जलता है तो उसके साथ में समझिए एक परिवार में लगभग पाँच लोग, करोड़ों लोगों का नज़र इस समय सरकार की तरफ है। तो सरकार को विवेक का प्रयोग करते हुए जल्द से जल्द जो बाईस हज़ार सीटें रिक्त हैं उसको जोड़कर इन जो हमारे भाई बहन हैं इनका उद्धार करना चाहिए। अब बात करते हैं जूनियर शिक्षक भर्ती का। तो मित्रों, जूनियर शिक्षक भर्ती का जब से परिणाम आया है, एक पांडे जी का लौंडा है जिन्होंने टॉप कर दिया है। हम अपने चैनल के माध्यम से उनका नाम नहीं बताना चाहते हैं क्योंकि हमारे पास जो डाटा आ रहा है धीरे धीरे करके हम उसको कलेक्ट कर रहे हैं। उसके बाद मैं उस पर एनालिसिस करूंगा क्या ये डाटा सही है या नहीं। उनके मार्कशीट भी धीरे हमारे पास आ रहे हैं, रिजल्ट आ रहे हैं। रिजल्ट आने के बाद उसके बाद मैं एनालिसिस करने के बाद उसको जांच करने के बाद एक वीडियो विस्तृत से बनाऊंगा कि क्या इस काबिल थे कि महोदय कि उन्होंने जूनियर शिक्षक भर्ती में टॉप कर दिया रातों रात। क्या उनके पास जड़ी बूटी आ गई कि एक रात में इन्होंने टॉप कर दिया। साथ में उनके परिवार के जितने भी सदस्य हैं उन्होंने भी टॉप कर गए हैं। एक सौ पैंतीस प्लस सबके ही हैं घर में जितने भी उनके सदस्य हैं। तो आप लोग समझ सक, सकते हैं कितना ज़बरदस्त तरीके से उन्होंने तैयारी की होगी या किस तरीके से उन्होंने अचीवमेंट इतना बड़ी हासिल की है। अब इसके बारे में खुलासा जल्द से जल्द आपके अपने चैनल examaddaforstudy के माध्यम से हो जाएगा और दूध का दूध पानी का पानी कर दिया जाएगा आपके अपने चैनल examaddaforstudy के माध्यम से कि जूनियर शिक्षक भर्ती में किस तरीके से जो हमारे महानुभाव ने टॉप किया है उनकी पूरी जन्म कुंडली आपके अपने चैनल के माध्यम से आप सभी को देखने को जल्द मिलेगा। तो मित्रों, इस वीडियो को आप लोग अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए। अभी तक आप लोगों ने अपना चैनल examaddaforstudy सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए।